Hello and welcome to Bollywoodwallah I am Sonup. दोस्तों Bloody Daddy का trailer देखा मैंने अभी अभी यार मेरे को ठीक ठाक ही लगा trailer यार, ओके ओके। अब एक्शन का जो ग्लिम्स देखा मैंने वो देख के ऐसा लग रहा है कि थोड़ा बिग स्केल एक्शन होगा, लेकिन एक्शन भी ऐसा कुछ आउटस्टैंडिंग एक्शन नहीं लगा यार। मतलब never before seen action scene मैंने तो trailer में देखा नहीं। लास्ट में वो फ्लेम थ्रोअर वगैरह लेकर आता है Shahid Kapoor, ठीक है ओके, थोड़ा सा बिग स्केल लग रहा है एक्शन, बट यार trailer में ना एक भी ऐसा सीन नहीं था which made मी से भाई वाह ये क्या सीन है यार। मतलब कोई भी सीन, कोई भी मोमेंट trailer में मेरे को आउटस्टैंडिंग नहीं लगा यार। कोई भी सीन देख के ऐसा मन नहीं किया कि रिवाइंड मार के देखो यार, तो वो रिवाइंड वैल्यू मिसिंग था trailer में यार। एंड अल्टीमेटली ये फिल्म ओटीटी पे आ रही है। यहां पर एक चीज मैं कहना चाहूंगा, Shahid Kapoor को अगर बड़ा सुपरस्टार बनना है ना तो उनको थिएटर में आना पड़ेगा, उनका फिल्म थिएटर में रिलीज होना ही पड़ेगा, वो अनिवार्य है। क्योंकि देखो कबीर सिंह जिस तरह का सक्सेस पाया था थिएटर में, उसके वजह से Shahid Kapoor का स्टारडम बढ़ गया था ना। अब ओटीटी पे आएगा तो मतलब उससे स्टार वैल्यू कुछ मतलब निकलता नहीं है यार। ओटीटी पे हिट या Flop का कोई रेशियो नहीं है। ओटीटी पे जो भी आता है सबको हिट ही बनाता है, सबको हिट ही बताया जाता है। तो हिट या Flop ये आपको थिएटर से मालूम पड़ता है, ये आपको बॉक्स ऑफिस बताता है, ओटीटी नहीं यार। तो Shahid Kapoor will have to come into theaters, his films will have to release in theaters यार, otherwise he will become an OTT actor, OTT star यार। तो वो मैं देखना नहीं चाहता हूं Shahid Kapoor के नजरिए से। I would want him, I love Shahid Kapoor यार, he is a good actor, very good actor, तो I want him to come in theatres यार, not on OTT यार। तो पहली बार जब मैं Bloody Daddy सुना मुझे लगा यार ये थिएटर वाला फिल्म है, बट then अभी trailer देख के तो वो थिएटर वाला फीलिंग आया भी नहीं यार। तो I think it's better off that the film is coming on OTT. And like I said, nothing in the trailer really really enchanted me और engrossed me और impressed me so much. Okay okay, ठीक ठाक ही लगा। एक्शन देखते हैं, थोड़ा इंटरेस्टिंग, थोड़ा सा हल्का सा इंटरेस्टिंग लग रहा है, but then again action scenes like I said, let me reiterate, ऐसा कुछ नथिंग न्यू नथिंग डिफरेंट वाला कुछ देखने का मौका नहीं मिला, तो वहां पर डिसअपॉइंटमेंट जरूर हुआ। अब बाकी देखते हैं यार। अब ये कोई फ्रेंच फिल्म का रीमेक है बताया जा रहा है, ऐसे रिपोर्ट्स है, अब देखना पड़ेगा फ्रेंच फिल्म का रीमेक है या नहीं है, कोई स्लीपलेस नाइट का कोई 2011 का फिल्म है। अब दोस्तों अगर रीमेक होगा तो यार अगेन डिसअपॉइंटमेंट होगा, रीमेक नहीं है तो अच्छी बात है यार। Let's see original है कि नहीं, बट थिएटर में आना चाहिए Shahid Kapoor को, इतना मैं कहूंगा। एंड uh, बाकी average to above average trailer, 2 to 2.5 stars for the trailer of Bloody Daddy. आपका टेक लिखकर बताइए, and of course like share and subscribe भी करना चैनल को, वीडियो को, एंड सुपर thanks का ऑप्शन भी है, वो भी आप दे सकते हो। चलिए फॉर द मोमेंट टाटा।